दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको आईफोन की calendar alerts, ringtone and vibration setting के बारे में बताएंगे। तो ये कहाँ पर सेटिंग्स होती है, कैसे आप करेंगे, इसके लिए सबसे पहले आप जाइए अपने आईफोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाएंगे तो इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा साउंड्स एंड हैप्टिक्स का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा कैलेंडर अलर्ट्स का। यहाँ पे सेटिंग होती है, आप सिंपली इस पर क्लिक करिए। तो रिंगटोन की सेटिंग आप कैसे करेंगे, सिंपली यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा जो भी डिफॉल्ट लगा होगा, ओके। और इसमें आप अगर आपको चेंज करना है तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिया है, जो भी लगाना हो आप सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए तो वो चेंज हो जाएगी, ओके। अगर कोई नहीं लगानी है तो आप यहाँ पे नन पे भी क्लिक कर सकते हैं, ओके। या फिर डिफॉल्ट लगानी है तो डिफॉल्ट पे क्लिक कर दीजिए। यह ऐसे रिंगटोन की सेटिंग कर सकते हैं। वाइब्रेशन की सेटिंग्स करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर हैप्टिक्स का एक ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे आ, मतलब वाइब्रेशन के टाइप दिए गए हैं, तो आप उसमें से कोई भी वाइब्रेशन का टाइप जो भी आपको लगाना है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप डिफॉल्ट पे भी क्लिक कर सकते हैं, तो डिफॉल्ट जो भी होगा वही रहेगा। या फिर आप नन पे भी क्लिक कर सकते हैं, नन पे क्लिक कर देंगे तो कोई भी वाइब्रेशन नहीं बजेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।